Welcome to INEXT exam. आज है 13 नवंबर 2022 और 13 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में लोक सेवा प्रसारण दिवस कब मनाया गया? तो अभी 12 नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये लोक सेवा प्रसारण दिवस 12 नवंबर को क्यों मनाया जाता है? तो 12 नवंबर 1947 को पहली बार राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने ऑल इंडिया रेडियो के दिल्ली स्टूडियो से विस्थापित लोगों को संबोधित किया था, जो हरियाणा के कुरुक्षेत्र में जाके बस गए थे। इसीलिए हर साल 12 नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 12 नवंबर को ही विश्व निमोनिया दिवस भी मनाया जाता है। अभी 1 नवंबर को क्या मनाया गया था? विश्व शाकाहारी दिवस। और मैं आपको कई बार बता चुका हूं, 1 नवंबर को ही 7 भारतीय राज्यों का और 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया जाता है। ये 7 भारतीय राज्य हैं केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। और 2 केंद्र शासित प्रदेश हैं लक्षद्वीप और पुडुचेरी। अच्छा, 2 नवंबर को international day to end impunity for crime against journalist मनाया गया। 3 नवंबर को राजा राज चोल की जयंती मनाई गई। 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस और शिशु संरक्षण दिवस मनाया गया। 8 नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस और विश्व शहरीकरण दिवस मनाया गया। 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया। 10 नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया गया। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। तो नवंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नीरज चोपड़ा किस देश के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं? तो अभी स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर यानी कि मैत्री राजदूत बने हैं नीरज चोपड़ा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं जेवेलियन थ्रोअर नीरज चोपड़ा और ये स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटाया है? तो अभी अमेरिका ने इटली, मैक्सिको, थाईलैंड और वियतनाम के साथ अपने देश भारत को भी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब अमेरिका ने हटाया तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। अभी अरुणा मिलर ने अमेरिकी राज्य मैरीलैंड में उपराज्यपाल का पद संभाला है। अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया। अमेरिका ने अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जारी की है। अमेरिका का हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा बना है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कूप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने फिट इंडिया स्कूल सप्ताह के शुभंकर तूफान और तूफानी का शुभारंभ किया? तो फिट इंडिया स्कूल सप्ताह, इसका शुभंकर है तूफान और तूफानी। इसका अभी शुभारंभ किया है ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस इंडिया लिमिटेड किस राज्य में भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित करेगा? तो रिलायंस इंडिया लिमिटेड अभी तमिलनाडु में भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया है। तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य अधिसूचित किया। पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया है। तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है। अच्छा, पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु नंबर वन पे है। खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था। तमिलनाडु में जलीकट्टू का आयोजन किया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु मनाया जाता है। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ संस्कृति, वन्यजीव स्वास्थ्य के क्षेत्र में एमओयू पर हस्ताक्षर किए? तो अभी अपने देश भारत ने कंबोडिया के साथ संस्कृति, वन्यजीव और स्वास्थ्य के क्षेत्र में एमओयू पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब कंबोडिया, तो ये है मैप में कंबोडिया। कंबोडिया की कैपिटल क्या है? नॉमफेन। कंबोडिया की करेंसी क्या है? कंबोडियन रियाल। और कंबोडिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? हुन सेन। कौन है? हुन सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मूडीज ने 2022 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि का अनुमान कितने प्रतिशत किया है? तो अभी मूडीज ने 2022 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि का अनुमान घटाकर 7% किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये घटाकर 7% कर दिया है। मूडीज क्या है? ये एक रेटिंग एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतंकवाद के वित्त पोषण पर मंत्री स्तरीय सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी 18 नवंबर को नई दिल्ली में भारत आतंकवाद के वित्त पोषण पर मंत्री स्तरीय सम्मेलन की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्रेग बार्कले को कितने साल के लिए आईसीसी का अध्यक्ष पुनः निर्वाचित किया गया? तो ग्रेग बार्कले ये अभी भी आईसीसी के अध्यक्ष हैं। अब इनको अगले दो साल के लिए सर्वसम्मति से आईसीसी का अध्यक्ष पुनः निर्वाचित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना कब हुई? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? दुबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बार्कले। और अब ये अगले दो साल के लिए फिर से आईसीसी के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूके के रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया? तो अभी नोबेल पुरस्कार विजेता वेंकी रामकृष्णन को यूके के रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर वेंकी रामकृष्णन। इनको ब्रिटेन के राजा चार्ल्स तृतीय के द्वारा यूके के रॉयल ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की है? तो अभी उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर ने उड़ीसा को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस का मनाया जाता है, ये एक अप्रैल को मनाया जाता है। अभी बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन उड़ीसा में हुआ। उड़ीसा सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है।
आपदाओं से निपटने के लिए उड़ीसा आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल सफल लॉन्च किया है। उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है उड़ीसा में। ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। अच्छा, उड़ीसा में रसेकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा के दो गांव को यूनेस्को ने सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? न्योलिया साही और वेंकट रायपुर। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? तो बेंगलुरु के संस्थापक माने जाते हैं केम्पेगौड़ा, इनकी 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं बेंगलुरु के संस्थापक श्री नाथ प्रभु केम्पेगौड़ा, इनकी 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने कितने प्रतिशत ब्रॉड गेज रेलवे नेटवर्क का विद्युतीकरण कर दिया है? तो अभी इंडियन रेलवे ने बयासी प्रतिशत भारतीय ब्रॉड गेज रेलवे नेटवर्क का विद्युतीकरण कर दिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये क्या होता है ब्रॉड गेज? तो रेलवे में टोटल तीन तरह के गेज होते हैं। पहला होता है मीटर गेज, इसमें पटरियों के बीच की दूरी एक मीटर होती है। दूसरा होता है स्टैंडर्ड गेज, इसमें पटरियों के बीच की दूरी 1.4 मीटर होती है। और तीसरा होता है ब्रॉड गेज, इसमें पटरियों के बीच की दूरी 1.6 मीटर होती है। जनरली ये दो गेज, मीटर गेज और ब्रॉड गेज आपने पढ़े होंगे, लेकिन टोटल तीन तरह के गेज हुआ करते हैं। तीनों के पटरियों के बीच की दूरी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मुक्केबाज लवलीन बोरगोहेन ने एशिया मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो भारतीय मुक्केबाज हैं लवलीन बोरगोहेन, इन्होंने 75 किलोग्राम वर्ग में एशिया मुक्केबाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन और माइंड में क्लिक करना चाहिए, एशिया मुक्केबाजी चैंपियनशिप ये कहां पे हुई है? तो ये हुई है जॉर्डन के अम्मान में। कहां पे? जॉर्डन में अम्मान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बिहारी पुरस्कार मिला है? तो अभी माधव हाड़ा और मधु कांकरिया, इन दोनों को बिहारी पुरस्कार मिला है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों।
इकतीसवां बिहारी पुरस्कार मधु कांकरिया को मिला है। इनका एक उपन्यास है हम यहाँ थे, 2018 का उपन्यास है। इस उपन्यास की वजह से इनको बिहारी पुरस्कार मिला। और बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार मिला है माधव हांडा को। इनकी एक पुस्तक है पचरंग चोला पहर चक सखीरी, इस पुस्तक की वजह से इनको ये बिहारी पुरस्कार मिला है। तो दोनों का नाम आपको याद रखना है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी कौन करेगा? तो उत्तर प्रदेश 2023 के खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी करेगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में बालोंग मेले का आयोजन किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.